भविश्य का दूसरा नाम है संगर्ष रुदे में आज एक्छा होती है और यदी पूर्ण नहीं हो पाती तो रुदे भविश्य की उजना बनाता है भविश्य में एक छापून होगी ऐसी कल्पना करता रहता है किन्तु जीवन जीवन ना तो भविश्य में है ना अतीत में जीवन तो इस शर्ण का नाम है पर हम ये जानते हुए भी इतना सा सक्ते समझ नहीं पाते या तो हम बीते हुए समय के स्मर्णों को घेर कर बैठे रहते या फिर आने वाले समय के लिए हम यूजनाय बनाते रहते हैं और जीवन जीवन बीत जाता है एक सत्य यदी हम भिदे में उतार ले कि ना हम भविश्य देख सकते हैं ना ही भविश्य निर्मित कर सकते हम तो केवल घेरे और साहस के साथ भविश्य को आलिंगन दे सकते स्वागत कर सकते हैं भविश्य का तो क्या जीवन का हर पल जीवन से नहीं भर जाएगा स्वयम विचार कीजिए भविश्य का दूसरा नाम है संगर्ष रुदे में आज एक्षा होती है और यदी पून नहीं हो पाती तो रुदे भविश्य की उजना बनाता है भविश्य में एक्षा पून होगी ऐसी कलपना करता रहता है इंटो जीवन जीवन ना तो भविश्य में है ना अतीत में जीवन तो इस शन का नाम अर्थात इस शन का अनुभव ही जीवन का अनुभव पर हम ये जानते हुए भी इतना सा सत्य समझ नहीं पाते या तो हम बीते हुए समय के समर्णों को घेर कर बैठे रहते या फिर आने वाले समय के लिए हम यूजनाय बनाते रहते हैं और जीवन जीवन बीत जाता है एक सत्य यदि हम भिदे में उतार ले कि ना हम भविश्य देख सकते हैं ना ही भविश्य निर्मित कर सकते हैं हम तो केवल भैरे और साहस के साथ भविश्य को आलिंगन दे सकते हैं स्वागत कर सकते हैं भविश्य का तो क्या जीवन का हर पल जीवन से नहीं भर जाएगा स्वाएम विचार कीजे प्रथम चड़ने वाला उस परवत की तलाई में बैठकर जो योजना बनाता है क्या वही योजना उसे उस परवत की चोटी तक पहुंचाती है नहीं VASTAV में वो जैसे जैसे ऊपर चड़ता है वैसे वैसे उसे नई-नई सुनौतियां नई-नई विडम बनाएं नई-नई, अव्रोध मिलते हैं सते एक पद पर वो अपने अगले पत का निड्ने करता है जतेएक पद पर उसे अपनी योजनाओं को बदलना पड़ता है, कहीं पुरानी योजना उसे खाई में न ढखेल दे, वो परवत को अपने योग्य नहीं बना पाता, येवल स्वेम को परवत के योग्य बना सकता है, क्या जीवन के साथ भी ऐसा ही नहीं? जब मनुष्य जीवन में किसी एक चुनौती को, एक अवरोध को अपने जीवन का केंद्र मान लेता है, अपने जीवन की गति को ही रोग लेता है, तो वो अपने जीवन में सफल नहीं बन पाता, और ना ही सुख और स्चान्ती प्राप्त कर पाता, अर्थाथ, जीवन को अप का स्वयम विचार कीजे का सदा अपने संतान के सुख की कामना करते ह। उंके भविश्य की चिंता करते ह। कि की खारनों सदाही अपने संथानों के भविश्ये का मार्ग स्लेय मिंश्चत करने का फ्रेशनर करते रहेते। जिस मार्ग पर पिदाइब देखा हैं। जिस मार्ग के कंकर पत्थर को स्वय देखा है। मार्क की छाया, मार्क की धूप को स्वयम जाना है, उसी मार्क पर उसका फुत्र भी चले यही इक्षा रहती है हर पिता की निसन देख, उत्तम भावना है यह किन्तु तीन प्रश्णों के उपर विचार करना, हम भूली जाते कौन से प्रश्ण? प्रधम प्रश्ण, क्या समय के साथ प्रतेख मार्क बदल नहीं जाते? क्या समय सदा ही नई चुनाओतियों को लेकर नहीं आता? तो फिर बीते हुए समय के अनुभव, नई पीडी को किस प्रकार लाब दे सकते हैं? दूसरा प्रश्ण, क्या प्रतेख संतान अपने माता-पिता की छवी होता है? हाँ, संतानों को संतकार तो अवश्य माता-पिता देते हैं, कि तू भीतर की शंता, भीतर की शंता तो इश्वर देते हैं तो जिस मार्क पर पिता को सफलता मिली है, विश्वास है कि उसी मार्क पर उसकी संतानों को भी सफलता और सुख प्राप्थ होगा? तीसरा प्रश्ण, क्या जीवन के संघर्ष और चुनोतियां लाबकारी नहीं होती? क्या प्रते एक नया प्रश्ण, एक नय उत्तर का द्वार नहीं खोलता? तो फिर संतानों को नय नय प्रश्णों, संघर्षों और चुनोतियों से दूर रखना, ये उनके लिए लाब करना कहलाएगा या आनी पहुचाना? असात, जिस प्रकार संतान के भविष्य का निर्मान करने के बदले उसके चरित्र का निर्मान करना श्रेश्ट है, बैसे ही संतानों के जीवन का मार्ग निश्चित करने के बदले, उन्हें नई संघर्षों के साथ जूजने के लिए मनों बल, वग्यान देना अधिक लाब दायक नहीं होगा वहम विचार कीजे जीवन का हर उक्षण निर्णे का शंट होता है प्रतेक पत पर दूसरे पत के विशे में कोई निर्णे करना ही पड़ता है और निर्णे निर्णे अपना प्रभाव छोड़ जाता है आज किये गए निर्णे भविश्य में सुख अत्वा दुख निर्मित करते हैं ना केवल अपने लिए अपने परिवार के लिए भी आने वाली पीडियों के लिए भी जब कोई दुविधा सामने आती है तो मन व्याकुल हो जाता है अनिश्चय से भर जाता है निर्णे का वक्षण युद बन जाता है और मन बन जाता है युद भूमी अधिक्टन निर्णे हम दुविधा का उपाय करने के लिए ने केवल मन को चांद करने के लिए लेते हैं पर क्या कोई दौडते हुए भोजन कर सकता है नहीं तो क्या युद से जूचता हुआ मन कोई योग्य निर्णे ले पाएगा वास्तव में शांथ मन से जब कोई निर्णे करता है तो अपने लिए सुखत भविष्य बनाता है किन्तु अपने मन को शांथ करने के लिए जब कोई निर्णे करता है तो वो विक्ति भविष्य में अपने लिए काटो भरा व्रिक्ष लगाता स्वयम विचार कीजीगा सबके जीवन में ऐसा प्रसंग अवश्य आता है कि सत्य कहने का निश्चे होता है रिदे में किन्तु मुख से सत्य निकल नहीं पाता कोई भए मन को घेर लेता है किसी घटना अथ्वा प्रसंग के बारे में बात करना या फिर स्वयम से कोई भूल हो जाए उसके बारे में कुछ बोलना क्या ये सत्य है नहीं ये तो केवल तत्य है अर्थात जैसा हुआता वैसा केवल बोल देना समानने सी बात किन्तु कभी कभी उस तत्य को बोलते हुए भी भए लगता है कदाचित किसी दूसरे की भावनाओं का विचार आता है मन्त। दूसरे को दुख होगा ये भए भी शब्दों को रोपता है तो ये सत्य क्या है? क्या हमने कभी विचार किया है? जब भए रहते हुए भी कोई तत्य बोलता है तो वो सत्य कहलाता है वास्तव में सत्य कुछ और नहीं केवल निर्भयता का दूसरा नाम है और निर्भय होने का कोई समय नहीं होता क्योंकि निर्भयता आत्मा का स्वभाव है अर्थाज? क्या पते एक्षण सत्य बोलने का अक्षण नहीं होता स्वयम विचार कीजिए जीवन ने आने वाले संघर्षों के लिए जब मनुष्य स्वयम को योग्य नहीं मानता जब उसे अपने ही बल पर विश्वास नहीं रहता तब वो सब गुणों को त्याग कर दुर्गुणों को अपनाता है बसुदा मनुष्य के जीवन में दुर्जनता जन भी तब लेती है जब उसके अंतर में आत्म विश्वास नहीं होता आत्म विश्वास ही अच्छाई को धारन करता है यह आत्म विश्वास है क्या? जब मनुष्य यह मानता है कि जीवन का संघर्ष उसे दुर्बर बनाता है तो उसे अपने उपर विश्वास नहीं रहता वो संघर्ष के पार जाने के बदले संघर्ष से छूटने के उपाय ढूनने लगता किन्तु जब वो यह समझता है कि यह संघर्ष उसे अधिक शक्ती शाली बनाते है ठीक जैसे व्यायाम करने से देह की शक्ती बढ़ती तो प्रतेएक संघर्ष के साथ उसका उस्ताह बढ़ता है अर्थार आत्म विश्वास और कुछ भी नहीं मन की स्थिती जीवन को देखने का दृष्टी कोण मात रह और जीवन का दृष्टी कोण तो मनुष्य के अपने वश में होता है स्वयम विचार कीजिए ज्यान प्राप्ति सदा ही समर्पन से होती है यह हम सब जानते हैं किन्तु समर्पन का वास्तविक महत्व क्या है? क्या हमने कभी विचार किया? मनुष्य का मन सदा ही ज्यान प्राप्ती में विभिन बाधाओं को उत्पन करता है. कभी किसी अन्ने विद्यार्थी से इर्षा हो जाती है. कभी पढ़ाय हुए पाठों पर संदेह जनता है. और कभी गुरुद्वारा दिया गया दंड मन को अहंकार से भर देता है. नहीं, क्या ऐसा नहीं होता? न जाने कैसे कैसे विचार मन को भटकाते हैं. और मन की इसी अयोग्य स्थिती के कारण हम ज्ञान प्राप्त नहीं कर पाते हैं. मन की योग्य स्थिती केवल समर्पन से निर्मित होती है. समर्पन मनुष्ये के अहंकार का नाश करता है. इर्शा महत्व कांक्षा आधी भावनाओं को दूर कर प्रदे को शान्त करता है और मन को एकाग्र करता है. वास्तव में इश्वर की स्रिष्टी में ना ज्ञान की मर्यादा है ना ज्ञानियों की. गुरु दत्तात्रे ने तो गाय और श्वान पे भी ग्यान प्राप्त कर लिया था अखात वशे ब्रह्म ग्यान का हो या जीवन के ग्यान का या गुरु कुल में प्राप्त होने वाले ग्यान का उसकी त्राप्ति के लिए गुरु से अधिक महत्व है उस गुरु के प्रती हमारा समर्पान क्या ये सत्य नहीं?